जब पंजाबी देख दे हो इस साहरे दर्शकरन। ने मेरे उलो प्याषबरी सिस्ट जी का तो अजी चैसे पुआगत प्रोग्राम अजदा मुद्धा देविच Northwest 85 अज मै तो देनाल कुछ वकवक अपडेट्स किसान अंदौनल नू लेके सांजी करना चानिया। एथे ऑन दे ग्राउंड रपोर्टिंग साथी टीम तो अधना लगाता शुरुवात तो शेयर का रही है बड़ जदो किसान अंदोलन दी गालां दी है पंजाब दे हर्याना नू लाके एक बहुत वड़ी तुसी कहलो थीम बन चुकी है एकता दी थीम राजनीती दी थीम जि सीम खटर दी स्टेट्मेंट ते सब्तोवर्डी चीज जो आज डिसकस हुई है अफकोर्स इंडिया दी सुप्रीम कोर्ट ने क्या है के अगर एक इंदर सरकार तो मसला नहीं हाल हुंदा थेन साड़े वलनों तुसी एक स्टेए एक्सपेक्ट कर सकदे ओने वारे भी तो अ वकवक अपडेश सांजी करांगे तो मैं तो नहीं दसना चांदे तो उसी देखिया के इस तनाधी एक ता ए महाल टीक्री बॉर्डर ते सानू लगातार वेखन नू मिल रहा है जिते कसान अंदोलन नू पहले क्या गया सी के पंजाब दा मसला है इस सिखाना मसला है ओथे म उना तो सानू ईस उनन नू मिल रहा है के देखो जी जो किसानी मुद्धा है ओग सी सिख साधे पंजाब वीरा दा नीये पंजाब साधे वड़र हम से सारयान मसला है जिते किसान अंदोलन नी गलां नी रह गया हुन एंढ एक जनता दा एक मामूली आन्मी दा एक ते इस चीज नो लेके पूरे भारत वेच चर्चा हो रही है कि किस तरह ए मुद्दा एक प्रोटेस नहीं एक रेवलूशन बन चुके है और जिते रेवलूशन नी गालान दिया है उथे साड़ा इतिहास सानु दसता है भारत दा इतिहास दस नहीं किता मुल्की रेवलूशन दे बने असी शथी आधि रेवलूशन करके सानु मिली टिक इतिहास नहीं मिली इतिहास नहीं दस सकता है करांगे जो साथ गैस्ट सा नूँ जॉइन कर रहे हैं मैं तो नूँ ए भी दसना चांदिया है उन्हान ने इस चीज नूँ प्रडिक्ट किता सी कुछ महीनिया पहले उन्हान ने कैसी कि ए जो रेवलुशन होएगी पंजाब ते हर्यानया दे कंदया ते शुरू होएगी प्रोग्राम अज दा मुद्दा पहुंचे एंटीक्री बॉर्डर जिते इस संघर्श बिलकुल जारी है मैं तो नूँ दस्या सी कि अज प्रोग्राम देविच अपा हर्याना पंजाब दी कुछ ए हो जी गल्ला करनी है कि ना के सिरफ एक ता जो तसा नूँ बहुत सुनन नूँ विखन नू मिल रहे है बट पंजाब हर्याना दी राज निती नू लाएके सागना जोड़े हन साथे गैस्ट शालनी यादव जी पुलिटिकल अक्तिविस्, हिस्टोरियन, a PhD in international relations and जो grass roots कम तुसी हर्याना दे विच खास करके women's movement ले, women's rights ले किता है उस सारी जी बिलकुल देखे, politics, opportunities को capture करने का गेम होता है तो जो political parties है, अभी जिस तरह की statements हम देख रहे हैं, वो जो आ रही है, वो इस movement को, जो यह movement इतना build-up हो चुका है, उसको capture करने की कोशिश है लेकिन मेरा यह मानना है कि देखे, जैसे कुछ साल, कुछ महीने पहले जब यह आंदोलन शुरू हुआ, तब भी इस वक्त जो हर्याना की सरकार है, वो BJP और JJP, जो एक नई पार्टी थी, जो एक इनेलोज पार्टी जो पुरानी थी, जो किसानों की पार्टी मानी जाती उसके तूटने से बनी थी, और JJP ने जो अपना इलेक्शन कैम्पेइन रन किया था, वो BJP के अगेंस्ट रन किया था, लेकिन क्यूंकि हंग पार्लिमेंट हुई, तो हंग डिसिजन की वजए से JJP ने सपोर्ट कर दिया BJP को, उस वक्त ही लोगों का बहुत रोश था, बह सबकार के द्वारा, उस वक्त भी जो उनके जो मेंन लीडर है, दुशन चौटाला, उन्होंने अगर वो उस वक्त रेजिगनेशन दे देते, इस मूवमेंट को कैप्चर कर लेते, तो वो एक छोटे से पॉलिटिशन से बहुत बड़ी स्टेट्समेंट बन जाए, तो वो उसको एक बहुत अच्छा मुद्दा मिल गया, क्योंकि काफी वोट बैंक जो है, वो जेजेपी के पास चला गया था, लेकिन मुझे लगता है कि इन सब लोगों ने बहुत बेद कर दी है, क्योंकि जो जनता है, अभी ये वाला जो मुद्दा, इतना बड़ा मुद्दा है इसमें सांसदों को, political leaders को, जो movement आज जनता कर रही है, जो धरना कर रही है, वो उनको करना चाहिए था, जब हम संसद में लोगों को चुनके भेजते हैं, हमारी संसद में वहाँ पे जितने भी सांसद हैं, उनको political धरना वहाँ देना चाहिए था, उन्होंने नहीं दिया, ज कानून जो है, वो immediate cause है, लेकिन जो इनका पीछे से background चलता चला रहा है, कि हिंदुस्तान में actually गाओं का बहुत अंदेखा हुआ है, सो एक urban-rural divide है, सारा development शेहरों की तरफ आ गया है, और गाओं में ना आपके schools हैं अच्छे, ना आपके अस्पताल हैं अच्छे, ना आपक किया गया है, क्योंकि जो marketing mechanisms की जरूरत थी, ऐसा नहीं है कि हमारे आपे खाना नहीं उपता है, लेकिन उसका distribution, उसका forward and backward linkages की उसको कैसे शहरों तक पहुंचाया जाए, वो go-downs के setting up, cold storages की setting up, transportation system, वो सरकारों नहीं किया, और किसान जो है, वो economically अपने आपको उतना नहीं कर पाया है, जितना वो कर सकता था. कर देखे हम, बहुत जादा पीछे जाने के जरूरत नहीं है, early 90s में government जो है, हमारी socialist government है, primarily, कुछ चीज़े हैं जो सरकारों के काम होते हैं, और जब वो back out कर गई education sector से, तो हमारे हाँ private education को बहुत बढ़ावा दिया गया है, और उसकी वज़े से सरकारी schools destroy कर दिया गया है, आज एक आम आदमी जो है, इंडिया में private education इतनी expensive हो गई है, कि एक आम आदमी जो है, वो कमाता है सिर्फ अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए, तो ऐसा नहीं है कि privatization से फाइदा हुआ है, यहां पे भी यह जो चीज़ है, अब यह लोग loans लेंगे bank से, इनके पास पैसा नहीं है इन कोपरेटो के पास भी तो जब यह bank से लोन लेके यह system setup करेंगे, तो यह system सरकार क्यों नहीं set up कर सकती है और कल को अभी ही जो हमारा जो किसान है, किसान अपना पेट पालने के लिए खेती करता है, लेकिन जब पेट पालने के लिए के लिए करेंगे, लेकिन लाखी नहीं लग रही यह पूरे भारत नो लग रही है वोगा की explanation हो सकती है बिल्कुल देखे यह है कि capitalism है यह neo-capitalism है यह जो next level of capitalism है जहां सिर्फ कुछ global elite जो है वो सारे संसादनों पर कबजा करना चाहते है आप पिछले कुछ सालों से देखे पूरे दुन्या में हो रहा है कि जल, जंगल, जमीन यह तीनों आप चाहे South America में देख लीजे आप चाहे इंडिया में देख लीजे चाहे आप यूएस में देख लीजे कि यूएस में भी आपकी जो इंडिजिनस पॉपुलेशन हैं उन्होंने पानी को लेके और अपनी जमीन को लेके काफी मूवमेंट किया है तो global elite is also hitting back वो भी वापेस अपने जो capture कर रही है लेकिन लोगों में एक collective consciousness democracy के लिए बढ़ रही है तो लोग बाहर निकल के आंदोलन कर रहे हैं बहुत जादा उसको खतम करने के लिए यह एक तरीके का प्लॉय है कि oligarchies establish कर दी जाएं जहां पर सिर्फ कुछ लोग हैं जिनके पास सारे resources के ओपर कबजा हो और बाकी जो जितनी populations है उनको एक bare minimum subsistence level पर जिंदा रखा जाए ताकि वो एक unthinking slave race की तरह काम कर सके जिसना तुसी के I think a perfect explanation हैगी पिरते के साम दे गालांगी उननो इस तरह बनां दे कोशिश हो रही है कि उननो सिर्फ अपनी रोजी ते रोटी दी फिकर हुए उनननो होर कोई development progress पावे हुना ले परवार ले अगरी पीडी ली ओप्शी नहीं दिता जाए उनना दे सिर्थे इनना बोज होए तुसी अपने बिल पे करके मारी जी रोटी प्लेट ते रखो बस दॉक्तर शाली यादव तुसी एक एड़ोकेट भी हैगे भाई परफेशन एज प्रफेशन आज प्रेम कोर्ट इस नवी स्टे में जिते स्टे गालां दिया है साथे अलडी कवरे जिस चीज से काफी चर्चा कर रही है किस तरह स्टे इस मसले नू हल कर सकदी नहीं कर सकद इस चीज नू तालन लेही ताके जो एंदोलन इन्ने वड़े लेवल ते पैल रहे है इनने लोग की शहीद हो रहे हैं इंटरनाशनल मीडिया नू वेख रही है इंडिया दे दिमोक्रसी नू वेख रही है ओस चीज ते एक पास दिता जाए एस चीज ते अपा गाल करांग इस चोटर जी ब्रेक लेख दिया है तुसी कितना जाओ गाल होरी शालनी आदव देनाल टीकरी बॉर्डर तो मिल दिया ब्रेक तो इस पार ब्रेक दो आदवासाइद एक भाई पर सौन तुसी वेख रही हो प्रोग्रम अज दा मुद्दा पांचे एंटीकरी बॉर्डर ते गाल होरी है साटे केस दिनाल पुलिटिकल अध्विस्ट एड़के इंटनेशनल रिलेशन्स दी तो दे को पी-च्ड हैगी बद मूर पॉ पा कैसको देहां कुछ फैदा उठान कोशिश करी है अभे सिंग चोटाला दर जो इस्तीफा देन दी तुसी कहलो चैलेंज पर सरकार ले गे रख्या गया अध्या गया Supreme Court में थोड़ा जड़ा कैना ना on the back of the hand के इंटर सरकार नू राप किता है but it doesn't seem like a concrete development in the sense that अंदोलन हले भी चल रहे है जो किसान आगवान दी मंगा हैगी जो किसाना दी हैं सारे प्रोटेसर दी मंगा हैं के इन बिलान अराद करना ही करना है और सचीज दी तरफ ता कोई इंडिकेशन नहीं है As an advocate, let's just start with that के जिते स्टे इगा लान दी है Is this even, पाह सकते है, एक प्रोग्रसिव स्टेप भी हैगा अधे चुछ कुछ कड़ भी हो सकता है इस मसले नू लाके और एक तरह दिखावा है कि हाँ जी लोका नू खुष करने ली, शेयर देशी नू सुनके लोकी लोट जान, इस अंदोलन ते थोड़ा जा, पानी पहा जाए की इस सुप्रीम कोड दे स्टेटमेंट तोडे विचार है कि कुछ ताइम से जो सुप्रीम कोड के कुछ पैसले हैं, उसमें जो जो जेनरल पॉब्लिक है, उसको यह लग रहा था कि सुप्रीम कोड जो है वो गवर्मन की तरफ बहुत जादा तेल्ट हो रही है, जबकि इंडिया में जुडिशरी इंडिपेंडेंट है तो इस तरह से जो राप की बात आप कर रहे हैं, उससे सरकार, उससे सुप्रीम कोड में यह दिखाने की कोशिश की, अधि यह प्रो पीपल, हम आपके लिए केर करते हैं, लेकिन स्टे देके, इस जिस अब बाइंग ताइम, बेसिकली गवर्मन इस तरीके से खतम करने की को टेस्ट को लेके, जितना लंबा टाइम इसको खीशते चले जाएंगे, अपने आप लोग थकते वाइस चले जाएंगे, कुछ ना कुछ हो जाएगा, लेकिन आप देख रहे हैं, यहां लोगों ने ना कोविट की परवा की है, ना किसी और चीज से डरे हैं, और वो डटे ह जो गाहों से आरहा है, चोटे-चोटे बच्चे रोज उठके सवेरे दूद ले रहे हैं, साथ में इकठा कर रहे हैं, कोई आके दे रहा है, आप देखते हैं, सबजी फल बगएरा सब आ रहे हैं, तो यह जो चीजें जो हो रही है, वो उससे सदकार घबराई हुई है, बह हमारे Central Government के दाएरे में आता ही नहीं है, कि वो agriculture के ओपर, agricultural marketing के ओपर, यह बिल्स बना, इस तरहे के laws बना पाए, जी, So by itself, this entire law is redundant, you know, अगर आज हम यहां खड़े हो रहे हैं, तो ज्यादा तर लोगों को actually इसलिए उटके खड़ा होना चाहिए, क्योंकि यह दिमोकरसी के लिए बहुत बारा थ्रेक है, क्योंकि जब लोगों ने अपनी मर्जी से भेज रहा है, और वहां पे government जो है, वो constitutional तरी तो जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि कल को यह लोगों किसी के लिए भी किसी तरीके से सरकार बना सकती है, तो वहन इपको इसको आप मान लेते हैं, तो इसका मतलब आप एंड़ दिमोकरसी को मान चुके हैं. अपने प्रडिक्शन दे विच एक अनोखी चीज एह हुन है गी, कि एक गाउगाउ दे विच फैल है, तो झालोगा भी? बचल लुख विच में पेले में इस प्रडिक्शन देना शुरू करना चाहनें, कि ए जो तो अटी परडिक्शन सी गी, ए दे बारे सानु दसो, कि प कि अंजाब हरयाना खेतिवाडी दे वड़े उना दे इंट्रेस्ट थान खेतिवाडी नेज, बट तवाडी प्रडिक्शन किस तरह तुसी फॉर्मिलेट की थी? देखी मैंने अपना Master's History में किया है, Modern Indian History में. तो उसमें मैंने अग्रेरियन स्टडीज किया था, इस एरिया की पुरी अग्रेरियन बेल्ट को पड़ा है, Modern International Movement पड़ा है, तो उन सब में यहां पे जो पहले जो जमीनदारी प्रथाय हुआ करती थी, जिसमें सिर्क कुछ लोगों के पास पावर होता था, किसान अपनी ही ज दूसरी जेनरेशन से दूसरी जेनरेशन तक यह बातें बताई गई हैं, और यह डर जो है कि Corporates आएंगे और उसी तरीके की बात होगी कि पूरे के पूरे गाव एक आदमी को बिलॉंग करेंगे, तो वो खत्रा उनके लिए बहुत रियल है, दूसरी चीज यह है, कि revolution जो हमारा armed revolution नहीं था, तो peaceful revolution में सबसे बड़ी चीज जो की गई थी, वो consciousness रेज करने के लिए गई थी, consciousness जागरो किया गया था, तो एक गाउं से, हिंदुस्तान का, एक गाउं में वो जो आप कहें, विरोध, विद्रो या न्याय के खिलाफ आवाज उठाने का, कि जो आकरांता देखे हैं, grassers देखे हैं, हमने बहुत rebel भी किया है, तो specially खास करके पंजाब हर्याना, जो पंजाब हर्याना है वो अभी divided है लेकिन पहले वो पूरा एक पंजाब था, तो इस area ने तो शुरू से sacrifices देखे हैं, हम आज भी forge में अपने बच्चों को proudly भेजते हैं, तो दूसरी चीज जो ये government मिस कर गई है, वो ये है कि जो हमारा spirit है, इस पूरी belt का जो spirit है वो sacrifice पे बेस्ट है, उनके लिए त्याक या शहीदी, शहीदी से बड़ा कोई दर्जा नहीं है हमारे यहां पर, तो जब हमारे ये अन्याय की बात आएगी और जहां जमीन, जो जम जमीन, जमीन यानि देश, देश यानि दिल, तो हमारी आत्मा यहां पर बसी है, और इसके लिए वो किसी भी हद तक लड़ जाएंगे, तूसरी एक बहुत ज़रूरी चीज है जो इस government ने मिस की है कि देश, ये पूरा हिंदुस्तान और खासकर कि इस belt में, हमारे यहां रा जिन हुने त्याग किया, उनको महान माना जाता है, रोस की जिंदगी में वो है, तो त्याग is a very big thing, this is all, you see here, ये जो लोग है, वो कहरें, हम त्याग करने पर तही है, कुछ इमेजी सानु किते हैं, सानु, था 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 है भगत सिंह, शहीद भगत सिंह, शहीद भगत सिंह, जोनादे इमिजोनादे किताब आवेखन नू मिल दिये, जो और साथे शहीद हो है, जिस्तना तुसी के अट्रांते कारी साथे, जाथे पोईस, रइटर, इंटलेक्शोल, राइ, हुनादे सिर्थे, एमोवमें टिपर ही लहां, शुरू होरी है, जिस्तना लग रहां थाए तुसी इस चीज नो प्रडिक्ट किता, बट जदो अपा गल कर दें कि एदा फ्यूचर की है, के सपसे एफ मुवम्में जाओगी, मैं ओदे बाड़े भी तो इनल डिसकेशन करना चांदी है, बट इथे ए सवाल सब तो वड़ा ए बनदा है, के पंजाब और हर्याना दे बिधान भाजनीती ता अपने प्यादा लेक्ता, या ओहो जी रलेशन्शिप कायम रहोगी, या ओल्रेडी सान्दों कुछ ए होजे साइद वेखन दो मिलरे के हर्याना राजनीतीता उपने पैदरले अपने पैदरले अलरे बंदों सबहें है कर दे दोंदी है, के जब भी म कखिए यादव, आम सो सारी, इप एप छोटी ची ब्रेक ले रुखते हैं, वे गना फाइंट सम्मेरा एंट इस एप अंगोलन ते मोर्चे दा महाल, तुसी एप एप कैमरा शुक के, कोई भी रिपोर्टिंग करते हो, लोका नो अपना मेसेज, अपना संदेश, इनी डेसमें कि कैमरा आँ नी हुंदा थे ए नारे शुरू हो जानदे है, जो चीज अपतों दिखा रहे हैं, एक ग्राउंड रियालिटी है गी थे, कोई वाइलेंशी भी रिपोर्ट इनी डेसों, सिरफ लोका दा जोष परिणाल पहुंचारे है, ति एक आपना जाओ, प्रोग्रम इस सब्सक्राइब एक परिफेट दस ना चांदी है, जो अंदोलन्द महाल है, जो सचाई इते है, कि ग्राउंड दी रियालिटी, ओत ओर दिनाल साड़ी हमेशा कोशिश रहन दी है, कि सांजी किती जाए, गल हो रही है, Dr. Shalini Yadav Ji Denal, सब तो पहले, Dr. Yadav, तुसी एक इतिहासि तोरते, ते एक प्लिटिकल अक्टिविस्ट, हिस्टोरियन, एड्वकेट दे तोरते, इन सारी चीजानु समझे है, जाने है, ते साड़े व्यूर्स ना चीजान कुछ सांजिया किती है, बट उस तो पहले तुसी एस अंदोलन दे विच एक एक अक्टिसिपेंट भी हैगे मैं चालाँगी कि तुसी साड़े व्यूर्स ने दे तो किते बैठे हैं ते कौन साड़े नाल थे जुड़े हैं देखे, यह हमारा सोशल मिडिया का कैम्पेइब जो पूरह है जो गर्वन्ट के पास सब कुछ है रबरिम्ट के पास सारी रिसॉर्स रेसिस है में स्ट्रीम मेडिया उनके पास है तो वह सिर प उसंदोन को प्रोजेक्ट कर रहा है लोगों के बीच में तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी था कि इसानों के बीच भी और गाउं से सारा interlinkages established किये जाएं तो वो ये social media team ने यहाँ पर किया है ये social media team का टेंप है ये अनूब जी है, वनल जी है, नैन जी है और यहाँ से पूरी एक chain create की गई है तो जैसे गावों से कुछ आना होता है कोई समान, कोई resources चाहिए होता है तो पूरा जो देश है वो जुड़के कर रहा है ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि movement यहाँ से चल रही है, movement उधर से भी चल रही है back end से भी चल रही है, foreground से भी चल रही है तो आगे वाला जो है, वो इन लोगोंने संभाला हुआ है back end पे कई हाथ हैं जिन्होंने संभाला हुए, तो बून-बून से सागर बन रहा है तो मेरा participation भी है, जैसे अभी हाँ पर हम लोग रिले फास्ट्स रख रहे हैं 24-24 गंटे के भूखर्थाल भूखर्थाल करके हटे हो हुमारी बात कुछ दिनों पहले हो इसी तो उसी मिन्हों किया कि हा मैं कल भूखर्थाल दे सीगी, सौरी कॉंटेक नहीं बढ़ा हो देवारे संभाला से तो वो 24 गंटे का हम लोग का भूखर्थाल होता है, ग्यारा बजे से लिके अगले दिन ग्यारा बजे तक तो उसमें महिलाएं भी बैठ रही हैं, पुरुष भी बैठ रहे हैं, तो महिलाओं का हम स्पेशल दिन रखते हैं, 18 तारिक को एक बहुत बड़ा हम लोग इस तरीके से, क्योंकि 18 को महिला दिवस भी है, तो हम लोग चाहते हैं कि महिलाएं ज्यादा से ज्यादा इससे लोग आजे तक करते हैं, यहां पर बहुत दिक्कते आती हैं मायलाओं को, क्योंकि सब किसान परिवार से हैं, सब टाइप के परिवारों से हैं, सडकों पर हम लोग कभी नहीं सोय लेकिन अब की बार सोय, और खुब ठंड थी उन दिनो बार रिष भी हो रही थी, तो इट स्टाफ इजी और इतना साउंड आपके सिस्टम्स पर काफी चालेंज होता है लेकिन सब में किया मिलके कि हमारे साथ एक चोटी सी लड़की भी थी तो वो बच्चा भी था हमारे साथ आज आप भी आप देखेंगे तो चंटिनुवस्ली रिले फास चल रहे हैं अथारा तार करेंगे और इसमें हिस्सा लीजिए क्या आगे के बागडोर जो है वह हम सब को मिलके संभादने हैं दॉक्टर यादर आपकोर्स मैं तोड़ना थोड़ी जी हुन गाल करना चाहिए जिथे अपा इतिहास दी गाल किती की ओ सिच्वेशन सी गियां जिनादे करके अज इस कोई रेजलुशन कोई हल दी गाल आंदी है राइट बिकास हुन सारें दा ओस सपासे ध्यान लग गया है कि देखो जी इनना समा हो गया है इनने साथे शहीद हुए हैं जो इतिहाए हुन साजे बजूर्ग दिन बर दिन सानू इस तना दी खबरा सुना नू मिल दिया हुलता लोकादे वल्लों दितियां गई है और बना रहे है बेस्ट दे सिच्वेशन जिस तना से क्या हलाक बहुत डिफिकल रहे हैं हले भी सर्दियां दा टाइम चाल रहे हैं ते लोग की एह होजे निया है कि तुसी सड़क ते सोन दातों कोई शौक है या कोई आदत पे ह है यह सारे तरह दे लोकी थे पांचे हैं उस तो पहले तुसी महिलावादी गलती है न एस अंदोलन दे वेच एक और नोखी चीज जो देखनो मिली है महिलावादी पार्टिसपेशन जनानिया दी साथी बुजर्ग बीबिया दी बच्चे आदी तुसी एस चीज ते कम कित है की पंदय जनानिया वलन दे व 시 और जजबा है के नी अप्न एदे वेच हिस्सा है लाना हिला लाना है देख़े, मैं वहीं बात कर रही थी कि यह अरिया जो है यह वार्यर जों ठाहा है और इंडिया में कई जखे से वार्यर जों है तो जब भी आदमी आगे फरंट पे ज स्टूश्बिलिटीज महला यह खुद लेती हैं लाहिव बहुत बोल्ड और बहुत हाड़शिपस वेस कर सकती हैं तो उसमें यह वाला जो जेंडर डिवाईड है न की यह काम इनका है यह लडाई इनकी है ऐसा हमारे यह हुंप हम्मत है और मैं तो हर्याना की महलाव के लिए यह कहूंगी भी कि अगर आप देखें इंडिया का इतिहास तो हर्याना की महिलाओं को तो जहां जहां मौका मिला है हमारे olympic gold medalist सब देख लीजे सब हर्याना से आते हैं तो सिर्फ मौके वाली बात है और यह अपनी जिम्मेदारी समझ के हर महिला जो है वो जानती है कि उसक कि अगए बढ़ चड़कर जानती है यह लड़ाइ अकेले नहीं लड़ सकते जी अपनी अकले नहीं लड़ सकते उनक्ट इसमें जेंडर नहीं इसमें एज बैरियर भी कोई नहीं है अगर आप देखें छोटे से चोटा बच्छा भी आ रहा है हां पे और बड़े से बड़ बुजूर्ग भी आ रहे हैं एक नबे साल के बुजूर्ग भी आये थे यहां पे बैटने के लिए तो इस तो होल फ इंडिया इस तोगेदर जी अगर आप पहुन थोड़ी जी गल नू लेके जाई है कि इस तरह ए चीज किस तरह रिजॉल्व हो सक दिया रही है साधी रिपो प्राइम मिनिस्टर दी तरह देख्या जाएगा उन्हों एक वीक लीडर दी तरह देख्या जाएगा बर तोड़ा कहना कुछ हो रहा है इस चीज नू लाके थे सरकार था खास करके जित्धे साधे पीम दी गालां दी है की उन्हा दे फैदेच चाह इस चीज नू वापिस अपाइथे लोका निकालनी करें किसानी दी गालनी करें देश दी भविष्ट निकालनी करें एस सरकार दे फैदेली एचीज हैगी या उननू तोडे ख्याल चीज नुकसान ही होगा देखें स्ट्रॉंग लीडर्शिप को यहां पे रिजिड लीडर्शिप के साथ दिमोक्रिसी जो है अगर मुझे लगता है कि गाव्मेंट जो है अगर यह वापस ले लेती है फैसला तो एक्चुली लोगों में एक पॉजिटिव मेसेज जाएगा नेगेटिव नहीं यह नहीं कि अगर सरकार से गल्ती हो गई तो सरकार बापस गल्ती मानने के लिए और लोगों के हिसाब से कानून बनाने के लिए तैयार है अगर जैसे हम एमेजनसी की बात करते हैं इंद्रा गांदी के टाइम में उन्होंने भी एमेरजनसी खुब उसमें बहुत बहुत कुछ खराब हुआ था लेकिन उन्होंने वापस ली थी और कुछ सालों बाद इसी इं दिन्हों नहीं लिए गये तो लोगों में क्या मैसते जा Boss I love you में इसे ज़ा रहा रहा है कॉम्यों में एन्में आपको वोट दिया, इसका मतलब यह नहीं है कि हमने आपके हाथ में चाबुक दिया है हमने आपके हाथ मेंUU I is almost like आपने करणसी दी है तो यह ट्रस्ट ट्रस और प्रशासन के बीच में बहुत मुठवेडे होने लगेंगी. देविल बी रिबेलियन, देविल बी रिबेलियन. लेक्वी हाव सीन इंडियमें अग्जलाइट मुवमेंट्स होई हैं और कई-कई सालों तक चली हैं. वहाँ पर सरकार जितना ज्यादा दमन से दबाने की कोशिश करेगी, उतना ही विद्रो होगा, उतना ही विरोध होगा, तो सबसे अच्छी चीज यही है कि ये कानून वापस ले लिये जाएं और आगे बढ़ा जाएं, क्योंकि जनता में एक अच्छा मेंसे जाएगा, अगर आगे बढ़ा आप नहीं लेते हैं, तो लोगों में आक्रोश पैदा होगा, तो लोगों में आक्रोश पैदा होगा, तो एस अ क्लेक्टिव आंगर. कि ये मिलिन डॉलर क्वेशन हैं, कि ये नहीं वापस लितना जाओगा, कि ये ताइम लाइन तो लेक्टिव पैले एक चीज़ प्रडिक्तिती थी, तो अजवेखन मिल रही है, पुरा इंडिया जागरूप और एंचीज़ आगे, मैं कमांगी पूरी दुनिया देविच ए कि ये रेजलूशन बिल, आक्ट दी अरद दिनाल होएगा, ये कॉंप्रमाइज दिनाल होएगा, कोई अमेंडमेंट ये कोई स्टेज इस तराज सुप्रीम कोट तब आना है, जैसे सुप्रीम कोट ने कहा और हर्याना के भी चीफ मिनिस्टर ने ये ही काया कि सरकार कानून वापिस नहीं लेगी, अमेंडमेंट के लिए देख सकती है, तो मुझे लगता है कि 25-26 जन्वरी हमारे रेपबलिक दे है, उससे पहले गाव्मेंट की तरफ से कुछ एक मुव्मेंट तो जरूर होगी, क्योंकि किसानों ने भी कह दिया है कि हम ट्रैक्टर मार्च करेंगे कि हमारी एक अल्टरनेट लोकतंत्र की डिमोक्रसी की मार्च होगी, तो इंटरनाशनली सारा मीडिया देख रहा है, तो यह इमेज मैनेजमेंट का वैसे भी खेल चल रहा है, तो तब तक मैनेज करना जरूरी है, उसके बाद मेरे ख्याल से एक जो सोल्यूशन इस तरीके सि करेड़ा, जी, तो यादव, सुप्रीम कोट ने ता एभी कहा है कि दिखो जी, अपाइक पास से ता सरकार नो कहरे हैं कि तौड़े तो यह हल लब्या नही जा रहा है, सानु इन्वाल हों दी, लोड़े आपा हो आगे, तुझे पास से सुप्रीम कोट ते भी चीज सानु जी रपोर्टिंग सुने नो मिली कि उनना एक सान आगवा नो कहा है कि तुसी एक एफिडेविट साइन करो, कि तुसी जैनुरे 26 नो रपब्लिक दे नो एचीजा नही कर सकते, राइट, तुसी कहोगे कि एक होर एक तरह दी साजिश, या टाइम डिले करन दी, या लोगका पर उसन दी, कोई चाल हैगी या अधिज कोई एक्शुल इंटेंशिन है, रेजलूशन दे लेएगे इस वक्त मेरे ख्याल से सरकार सिर्फ 26 जनवरी पर फोकस कर रही है, कि किसी तरीके से 26 जनवरी को निकाल लिया जा है, इसलिए यानि किसानों का जो और इस मुव्मेंट का जो प्रेशर है वो गव्मेंट के ओपर बहुत अक्यूट है, गव्मेंट के लिए मुश्किल ये है कि अगर वो ये बिल वापिस लेती है, तो जो नियो कैपिटलिस्ट्स हैं, जो जिस सरह का कैपिटलिजम हम देख रहे हैं, उसके लिए अगरा स्टेप यही है, उसको हत्यानी है, क्योंकि उसके बगएर वो आगे बढ़ नहीं सकता है, तो वहाँ पर वो स्टाक है, अगर ये मुव्मेंट हम जीते हैं, तो ये इस तरह के कैपिटलिजम का एंड है कहीं पर, और यहां से ये जो मुव्मेंट शुरू हुआ है, ये इंटरनाशनली एक मेसेज कि लोग खड़े होके, जिसके पास कुछ नहीं है, हमारे इहां इसवक्त जो ज्यादा तर जो किसान है, जो लोग जमीन पर आके इसवक्त लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके पास कोई बहुत ज्यादा संसादन या रिसोर्स नहीं है, अगर वो आदमी मिलके जब लड़ते ह और सरकारों को जुका सकते हैं, तो ये कितना बड़ा मेसेज है उन लोगों के पास, उन ससाइटी के पास, जिनके पास हमसे बहुत जादा है, तो ये मुवम्मेंट वहां से यही शुरू होगा मिरा मानना है, लेकिन गवर्मेंट के लिए, I think the wisest policy would be, politically अगर आप political savvy भी दे इस चीज नो लाके अल्रड़ी दो महीने हो नो आया है, गवर्मेंट अगर एवी कहन दी के चलो जी अपा कंसिर्वर कर लने है ना नो अरद करना, की टाइम लाइन तो अड़े ख्याल की ओ, होर छे महीने इस चीज नो अगे तोरन गे, किन्ने होर शहीद होंगे, किस तना अगे तो अगे तो आप एवी कोई शीज दा डिसेजन हो सकता है, जो लगता है कि 26 जन्वरी के बाद ही हो सकता है थोड़ा सा मूवमेंट जो देखेंगे, देखेंगे, गवर्मेंट वेट वेटिंग गेंग खिला रही है, कि कितने दिन तक आप इसको कंटीनु कर सकते हैं कितनी आप में पेशन से हम यह देख सकते हैं, हमने आँटी सी ए प्रोटेस्ट में भी देखा कि मूवमेंट चहहमेने तक चल गई, उसके बाद कोविट की वज़े से उसको विड्रॉ करना पड़ा, तो जब आप अती पे पहुँच जाते हैं, वन यू रीच एन एक्स्ट कि पेशन्स कम हो जाएगी, गवर्मेंट को भी एक खत्रा है, वो यह है कि किसान परिवार से लोग फॉज में जाते हैं, किसान परिवार के लोग पुलीस में हैं, उसके खुद के सिस्टम के अंदर जो लोग है, चलाने के लिए जो प्रशासन तंत्र है, उसमें यहां के इ कि हमारा experience रह चुका है कि लोग गलती माफ कर देते हैं, लेकिन अगर आपको जिद में देखा है, क्योंकि हमारे लिए जो हमारा leader होता है, जिसको हमने leader की position पे दिया है, उसके हमारी emotional attachment बहुत होती है, तो अगर हम उसे, हमारा दर्द देखके भी अगर वो नहीं पिगला, यह समझा जाएगा लोगों के लवारा, उसके लिए लोग मार्फ नहीं करेंगे. इत्थे बैठे है ने सोशल मीडिया टेंट देवेच, तो अनू जानकारी वक वक अप्डेट्स परवाइड करेंगे, ते परवाइड कर दे रहांगे, बढ़ अज दे प्रोग्राम ले इसानू सारे अनू देव अजाज़त, सस्रेकाल.